तीन दिन बासी मूखाई ये सिरफ दो दाने चहरे पर जुरियां, सरीर की कमजोरी, ठकान, हाडियों की कमजोरी, सुगरो, कॉलोस्टोल, पेट के रो, मोटापा और ये दिल से जुड़ी बीमारियां आपको कभी नहीं होगी नमस्कार दोस्तो, दोस्तो आज की इस वडियों में हम आपको एक ऐसी चमतकारी चीज के सेवन की विदी के बारे में बताएंगे, जो आपके सरीर की बहुत त्रहें की बीमारियों का इलाज है दोस्तो इसका सेवन करने से आपके स्रीर की हरत रहें की कमजोरी बिलकुल जड़ से खतम हो जाएगी दोस्तो आपको कमजोरी क्या है वो आप भूल जाएगे दोस्तो आपके चहरे पर कभी जुडिया नहीं आएगी आपके चहरे पर गलोह आ जाएगा दोस्तो आपको ठकान फील नहीं होगी, जो आज तक आप ठका ठका सा फील करते थे, तो दोस्तो आपकी एक्टिवनेस बढ़ जाएगी, दोस्तो आपके सरीर में हड्यों की कमजोरी नहीं होगी, क्योंकि ये नुस्खा कैल्सियम का खजाना है, और आपके सरीर की हड्यों को वजर के समान मस्बूत बनाने का काम करता है। दोस्तों इस नुस्खे को लेने से आपका सुगर का लेवल यनी जो डाइबटीज की विमारी आपकी अनकंट्रोल चल रही थी वो कंट्रोल में आजाएगी। आपका कोलोस्टोल लेवल बिल्कुल सही हो जाएगा। बैड कोलोस्टोल की मातरा आपके सरीर में सही हो जाएगी। दोस्तों आपका मोटापा छूमंतर की त्रहन गायब हो जाएगा। आप बिल्कुल सलीमोर फिट बन जाएगे। पेट की रोख, कबज, गैस और SDT की समस्या आपको नहीं होगी। आपका पाचंत अंतर मजबूत हो जाएगा। और आपको ये दिल की बिमारिया होने का खत्रा भी नहीं होएगा। आपकी हार्ट बुलो के सही हो जाएगी और आपको हार्ट टेक नहीं आएगा। आपका दिल भी मजबूत बन जाएगा। दोस्तो आज की इस विडियों की जो मुख्य समगरी हैं वो है दोस्तो अंजीर और दोस्तो अंजीर के बारे में कौन नहीं जानता हैं प्रजीर फल ऐसे होते हैं जो फल के रूम में तो स्वादिष्ट लगते ही हैं लेकिन सूखने के बाद सेहत के लिए और भी गुणकारी हो जाते हैं दोस्तो अंजीर भी उन्हीं फल्लों में से एक हैं इसे फल ओर ड्राइ फूट दोनों प्रकार से ही खाय जाता है दोस्तो यह जितना स्वादिष्ट है यह बिमारियों के लिए भी उतना ही कारगर है और आपके पूरे सरीर को बिलकुल निरोगी बनाने का काम करता है दोस्तो अब जानते हैं कि इससे होंगे क्या-क्या फाइदे हैं उसके बाद आपको बताएंगे इसके सेवन का सही तरीका वजन को घटाने के लिए दोस्तो अंजीर वजन के घटाने में बहुत आदे का फाइदे मन्द है इसलिए दोस्तो मोटे लोगों को अंजीर खाने के सलहाद दी जाती है क्योंकि यदि वो अंजीर का सेवन करते हैं तो इससे उनके पेट, कमर और जांगो की चरवी, मक्षन की तरह हैं पिंगल जाती है, पाचन तंतर, दोस्तो यदि आपका पाचन तंतर कमजोर है और आपको पेट का कोई भी रोग है, आपको कबज की समस्या है, पेट में गैस की समस्या है या फिर एसिडिटी की समस्या है, दोस्तो तब भी आपको इस अंजीर का सेवन करना चाह या आपके सरीर के अंदर कैल्सियम की कमी है, दोस्तो तब भी आपको अंजीर का सेवन करना चाहिए, क्योंकि अंजीर कैल्सियम, पोटासियम और मेगनीशियम से भरपूर है, जो आपके सरीर की हाडियों को वजर के समान मजबूत बनाने का काम करता है, और दोस्तो यदि अंजीर में पैक्टी नाम का एक घुलंसील फाइबर होता है जो कोलोस्टोल को कंट्रोल करने में बहुत अधिक प्रभावी है अंजीर में मुझूद फाइबर आपके पाचन तंतर में अतरिक्त कोलोस्टोल को साप करता है उसे खतम करने के लिए कोलोस्टोल को आंतों तक ल जूद होता है जो सरीर में प्राकृतिक कोलोस्टोल संसलेशन को कम करने के साथ साथ ब्लडपैसर की बीमारी में भी बहुत अधी कारगर है हर्दे रोगों से बचाओ के लिए दोस्तो कॉर्णरी हर्दे रोग एक घातक बीमारी है जिसमें हमारे हार्ट में ब्लोकेश हो जाती है और हमें हार्दे रोगों के आने का डर रहता है और दोस्तो ये अंजीर का सेवन आपके कोलोस्टोल लेवल को सही करता है जिससे कि आपको ये heart blockage की समझ्या नहीं होती ये triglyceride रक्त में मुझूद वसा को कणो क कहते हैं जो हर्दे रोमों का एक मुखे कान है और दोस्तों ये अंजीर उसको ही सही कर देता है जिससे आपको कोई भी heart blockage नहीं होती और नहीं आपको heart attack के आने का डर रहता है अमरीकन Diabetes Association के अंजीर मदुमे को कंटोल करने में अती सक्सम है अंजीर की पतियों का सेवन सुगर के रोगियों की इंसुलीन के इंजेक्शन पर निरवरता को कम करता है अंजीर पोटासियम का एक स्त्रोथ है जो सरीर दोबारा के जाने वाले सुगर के अवसोशन पर कंटोल रखता है यह बलड सुगर के स्तर में आने वाले उतार चड़ाओ पर रोक लगा कर मदुमे रोगियों के लिए एक बहुत फाइदेबंद ओस्ति की त्रहे काम करता है दोस्तो यदि आपकी आँखों पर चस्मा लगाव है और आप अपनी आँखों के रोचने को बढ़ाना चाहते हैं तब भी दोस्तो यह आपके लिए एक वरदान की त्रहे काम करता है और आपकी इस आँखों की रोचने को बढ़ाने का काम करता है तो देखा दोस्तो कितना फाइदेवन है इस अंजीर का सेवन अब जानते हैं दोस्तो आपने इसका सेवन करना कैसे है ताकि आपको इसका भरपूर फाइदा मेले तो आपने क्या करना है दोस्तो अंजीर को लेकर रात भर पानी में भीगो कर रख देना है और सुबे बासी मो इसके 2-4 दाने आपने खा लेने हैं 2-4 दाने खाएंगे आप तब भी प्रोपर है 2-4 दाने तक आप इसके खासते हैं ये पीज जैसे मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ तो दोस्तों जदि आप इसके 2 दानों का सेवन करते हैं तब आप अपने पूरे सरीर को निरोगी बनासते हैं अपने सरीर के इम्म्यून पावर को बढ़ासते हैं चहरे पर गलो नासते हैं आपकी उमर बढ़ने की प्रकेर रुख जाएगी आपके चहरे पर जुरियां नहीं आएंगी आपका चहरा दमकता चमकता रहेगा सरीर की कमजोरी जड़ से खतम हो जाएगे आपको ठकान नहीं होगी कोलोस्टोल की समश्चा का इलाज होगा मुटापा कंट्रोल में होगा हाड़ियों की कमजोरी जड़ से खतम हो जाएगी पेट का कोई रोग नहीं रहेगा, दिल की बिमारिया नहीं रहेगी और आपकी डाइवडीज भी बिलकुल सही हो जाएगी तो दोस्तों देर किस बात कियें, आप भी आज ही से इस अंजीर का सेवन सुरू करतीजी, यदि आप अपने सरीर को निरोगी बनाना चाहते हैं और बहुत त्रहें की बीमारियों से बचे रहना चाहते हैं, तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो, अगर आपको हमारी वडियो अ आते रहे धन्यवाद दोस्तों